असलाम आपको अप्राइब करनी है वो अपने सुननी है उसे पहले मैं आपको बता हूँ सेंट फ्रैंसिस ऑफ असीसी यह बड़े इंपोर्टन एक सेंट गुज़रे हैं रोमन कैथलिक्स के और उनका जो बैक्राइब बड़े प्रो पूर थे और चैरिटी में बहुत बड़ हैं रोमन कैथलिक्स में उन्होंने यह कहता कि start by doing what is necessary start by doing what is necessary and then do what is possible and suddenly you are doing the impossible मतलब क्या है कि अगर आप वो काम शुरू कर दें जो के बहुत जरूरी है और साथ ही आप वो काम भी शुरू कर दें जो कि आपके लिए possible है तो आप basically वो जो impossible चीज़ें हैं वो भी आप कर लें ठीक है ना तो यह हमारे मुलक में जो इसे चीज़ें चल रही हैं उनमें हमें मायूसी भी बहुत होती है लेकिन जो हम कर सकते हैं अगर हम वो करना शुरू कर दें तो बहुत सारी चीज़ें हम ठीक भी कर सकते हैं तो इसलिए मैंने आपको सुनाया कि जो बड़े लोग ही आ रही है कि मैंने आपको कल भी बताया था कि यह जो कोवीड हुए है ना उनको यह उनको एक रिस्पेक्टिबल एक्जिट देने की कोशिश होगी तो वो अब साबित होना शुरू हो गया है और खबरे आना शुरू हो चुकी है कि बाइडन साब रहे हैं उनके दो एक द उन्होंने भी यह कहा दिया कि यह डिवाइन इंटर्वेंशन हुई है टरंप के हवाले से और खास्तों पर टरंप के हवाले से उनका है कि जो ब्रेवरी उन्होंने शोकी है वो उनको अब लीडर ऑफ दे नीशन बना रही है तो यहां से आप अंदादा लगा लिए कि क्या हो सकता है और साथ ही भी खबर आ रही है कि सीक्रेट सर्विस को दस मिनिट पहले पता चल गया वा था कि के मुतलिक जहां पर कोई एक्शन होने वाला है तो फिर नहीं क्यों नहीं रोका दस मिनिट पहले पता लग जने के बाफ़ जूद उनको इन्होंने स्टेज पर जाने बहुत शुक्रिया जी गौरी साब अमरीका से ही शुरू करते हैं चूंकि आपका तो फील्ड है और आप तो डिप्लामसी के इस दिश्ट की सिजाही में आपने सारी जिन्दगी गुजारी है तो मुझे ये बताएं कि ये जो आप सुरते हल बन रही है जो इवॉल्व हो रही है जो हमने जब से देखा कि जब पहली डिबेट हुई कि उसके बाद हमने देखा कि फिर लोगों ने तज्जरुबात करना शुरू कर दिये और आइस्दा इस्दा ये कहना शुरू कर दिया कि जनाब मौमला जो है वो अब बाइदिन साब के हाथ से निकल रही है तो अब खबरें आ रही हैं कि जनाब उनको अब वाक्यतन मजबूर कर दिया गया है कि वो इसके बारे में खैसला कर लें और उसकी तस्थील हम बात करेंगे लेकिन आप क्यों के बार शुरू कर दें फिर मैं आपको साथ से बताता रहूंगा कि क्या क्या तफसिलात आ रही है प्लीज गुए तक शाना साथ इसमें एक बहुत ही आप पेश्रफ्ट यह हुए है कि ताज़ा तरी इन पेश्रफ्ट है उसमें साबित सदर बारत अबामा ने पब्लिक ली बाइडन से यह अपील की है कि वो दस्तवर्दार हो जाएं इसलिए कि अकॉल उनके वो इलेक्शन नहीं जीर सकते हैं और मैं कल देख रहा था CNN पर वो इसी बाइडन के बीमारी पर वो जो कोविड है उनके उस बीमारी पर बात कर रहे थे माहरीन अपनी आरा का इजहार कर रहे थे तो एक साहब ने यह कहा कि देखिए बड़ी अजीव अगरीब बात है कि बाइडन साहब के लेकिं अए इर्द गिर्द लोग थे किसी ने बास्क नहीं पहने हुए थी तो यह कह रहे थे कि यह जो कोविड है यह सिर्फ एक बहाना है असरुमें उनको 5 दिन के लिए 4-5 दिन के लिए तखलिये में रख दिया गया है कि वो ठंडे दिल से यह सोचें हैं कि वो ना उनक सहत ना उनके जिस्वानी सहत इजादत देती है ना उनकी जमागी सहत के मतालग तो खेर नहीं कहा जा सकता लेकिन ये के खास्तोर पे ट्रम्प पर जो हमला हुआ है जा या जो हमला करवाया गया है इसले के ट्रम्प के मतालग तो मुटतफ़का फैसला ये है दोस्त का भी और दुश्मन का भी के वो जो हम कहते हैं ना पाकिस्तान के आवामी जबान में के ड्रामा बाज हैं तो जो आप अभी कह रहे थे के दस मिनट पहले हो गया था के उन पर हमला होने वाला है लेकिन उसके बावजूद उनको स्टेज पर जाने की जाज़त दी गई तो वो किसी को ट्रंप पर हुआ है लेकिन इसने सियासी तोर पर बाइडन को खत्म कर दिया तो तो देखें यह सियासत की नेरंगिया इसमें इसमें थोड़ी सी मैं चीज़ एक कर दो लेकिन सेनेटर मार्शा ब्लैकमन है उन्हों नहीं ये कहा है कि जी आई वस अपॉल्ट तो लेर्न आप समय कर दो आएड पर को शुर्फ नहीं डागिये रखना धक्राइड भीट सीनेट यह खाल ट्रॉम्स युआ नहीं एक रख़ें पर खेंक सेनेटर्स बिलिदिट्ट आप ट्रॉंट विर्टॉट उर्फ और टैटल तो यह मत पुदूल्स गां अप बंदिए एकिनिये आप क्योंकि डिप्लोमेट रहे हैं और आपको मालू है इन नुवांसिस का और इंट्री केसिस का मुझे ये बताएं कि जब दास मिनट पहले पता चल गया था और उसके बावजूद उनको अगर जाने दिया गया इस्टेज पे तो उसका क्या मतलब है मुझे तो ये लगता है कसाना साथ के वो एफबी आई को जब सीक्रेट सिर्विस को मालूम हो गया था कि इस किसम का हच्षा है मुम्किनात में से है कि टरंप पर हमला हो तो यकीनां उन्हों ने ये बात टरंप के साथ शेयर तो नहीं होगी लेकिन टरंप की जो फितरत है तो जो मैं कह रहा था अभी चंद सानिये पहले कि वो ड्रामाबाद हैं और वो इसी तरह से ऐसी ऐसे हालात पैदा करते हैं ऐसी सिटुएशन्स क्रियेट करते हैं कि जिन में ड्रामे का उनसर हो और वो गालिब रहें तो आप देखिए ना कि वो पूरे कन्वेंशन में रपब्लिकन कन्वेंशन जो मिल्वाकी में हो रहा है यह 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 पूरे वक्त अपने दाई कान पर वो पट्टी लगाए रह गया है कि ट्रम्प पर हमला हुआ और ट्रम्प की तो ऐसे भी वो जो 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 उनके फिदाईन जिनको मैं कहता हूँ उनके जो फॉलोर्ज हैं वो तो पहले ही से इस बात के गायल है के ट्रंप ही एक ऐसी मजबूत शख्सियत है, सियासी सियासी कड़ काट रखने वाली शख्सियत जो अमरीका को फिर से मजबूत बना सकता है, ताकत वर बना सकता है और देखे वो जो तकारीर हुई है उन तकारीर में दो बाते बहुत आहम हैं एक तो यह के इस्राइल की भरपूर भायत और यह जो जिन सहाब को उन्होंने अपना रुनिंग मेट बनाया है जिए वैंस वैंस जो उनकी उनकी जो सबसे ज़ादा जो जिस बात को तशहीर दी जा रही है वो यह है कि वो यरोशलम में दीवारे गिरिया के सामने जाकर जो उन्होंने हकिदत का इधार किया था जिस तरह से वो छुके थे तो यह सारी बाते हैं तो अमरीकी सियासत में तो आस्टॉर पहें मुझों कहते हैं ना कि आप पिक्शर स्पीक्स ताऊ होती हैं और इस तरह कि जो इमेजेस डू मैटर इमेजेस जी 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 जो जो आप्टिक्स जिनको का जाता है वो बहुत आहम कितार अदा करती है तो अब रिपब्लिकन्स के लिए तो कोई परिशानी नहीं है इसलिए कि उनको तो मैदान साफ नजर आ रहा है कि वो दुबारा के लिए वाइट हाल्स तक पहुंचने की राह हमवार कर चुके हैं मसला तो डेमोक्रैटिक पार्टी का है इसलिए कि उनकी सफों में इंतशार है बाइडन साब ये कोविट के हमला होने से पहले तक हर रोज ये कहते रहे हैं कि मैं पूरी तरह से मैदान में हूं एंड आम आम इन दे रेस लेकिन वो जो जो सुरत अचाल को बेहतर जाते हैं जो जो बसीरत की निगास से तमाम डिवेलप्मेंट्स का जाहिजा ले सकते हैं वो जानते हैं कि बाइडन तो वो जो कहते हैं ना कि he's a dead horse and there is no point in flogging a dead horse तो अब डेमोक्रेट्स के लिए जो सबसे अहम काम है वो ये कि उन्हें एक ऐसा उम्मीदवार चुनना है नामजद करना है जो ट्रम का मकाबला कर सके हैं मैं मुक्तलिफ तजिए तफसरे सुन रहा था को वो कहते हैं कि अगर ट्रम को कोई शिकस्त दे सकता है तो वो वाइ पता तो आपने का ना कि आप नहीं समझते हैं आप उमें जो डिटेल्स आहीं हैं वो मेरी एक दो लोगों से बात भी हुई है और वो ये कहरें के जी वो प्लैन ये कर रहे हैं कि इस वीकेंड पे मोस्ट प्रॉब्ली ऑन संडे वो ये अनॉंस्मेंट कर देंगे बिड्रॉ ये बहुत इंटेस्ट वात है हाँ अच्छा आप साथ ही उन्होंने ये कहा है कि जो कन्वेंशन है जब होगा तो हैरिस के साथ ही उसको ओपन करेंगे और तीन साथ लोग और भी होंगे और सूपर डेलिगेट्स जो हैं वो उनको अलाव नहीं किया जाएगा कि वो समझता हूँ कि इसके ओपर हम आपके साथ जो तज्जी है वो मजीद भी लेंगे लेंगे लेकिन विफोर वी गो इंटो डीटेल्स मेरा खाल एक थोड़ा सा हमज़रा डिमेस्टिक की भी बात कर लें ताकि टाइम जो है उसको भी हम कवर कर सकें एक तो मुझे ये बताएं कि जो सुरतियाल इस्वत आप देख रहे हैं पाकिस्तन के अंदर वो एक तो वो कहते हैं ना सिर्र दिल बरा दर हदीसे दीगरों कि अब अपने जो लोगों के राज हैं वो भी हमें दोगों की जो दूसरे लोग हैं उनके तरीकर से बताने पड़ते हैं कि हमारे हाँ भी त किसी जो है वो लगने जा रही है कोई कहता है कि कुछ होने जा रहा है कुछ होने जा रहा है उसके साथ साथ जो हमारी सियासत में तहजीद की कमी है वो अब अलल एलान है वो जाना के वो समने आके बोल रही है जाजीब हाल है लगता यह है कि यह सियासत का खाड़ा नहीं है बलके कोई चलिया घर है जिसमें हर हर परिंदा हर तायर अपनी बोली बोल रहा है और मसा का खेज बेयानात होते माणा मैं अब ही देख रहा था अभी सुन रहा था खबरें बाकिसान की शैवाल शरीफ साहब ये कह रहे हैं कि गरीबों पर टैक्सों का बोज नहीं डालना चाहिए भाई तुम वजीराजी हो तुम्हारी हुपूमत ने वो बजट मन्सूर किया है जिसने गरीब की कमर तो पहले पहले इस पर जो वो जो महंगाई का बोज था उस पर मजीद आपने टैक्सों का बोज लाद दिया है मजीद फिर सूरत हाल ये है कि हैदरबाद में वो आज मैं सुन रहा था कि विजली कई बहुत तबील अर्से से गाइब है मालुम ये हुआ कि वो ट्रांसफॉर्मर जल गए है क्या हुआ है इद जी उन्होंने कहा है कि जहां तक विजली का तालुख है ये एक हकूमत को पावर अमिरजनसी नाफिस कर देनी चाहिए नफास कर देनी चाहिए दूसरी तरफ आज कराची चेंबर आफ कॉमर्स से तलाल चौधरी साहब जो जो हुक्मरा तपके के बहुत ही सरकरदा रुकन ह और नमाइंज्जी करते हैं उन्होंने कहा कि यह कैसे हो सकता है क्यूंकि सफा कमाल नए ये कहा था कि आई पीपीश के साथ जो महाईदे रहेम aos कॉम्थ की सी डिए ज जो महाईदे किये गए थे और उन महाईदों कि शरायत को पूरा करने में हुकूमत की का वो आप कह सकते हैं कि एक तरह से भटा बैठा जा रहा है लेकिन तलाल चौधरी साहब ने चेमबर ऑफ कॉमर्स से खताब करते हुए कहा कि आई पी पी के साथ जो महाइदे हैं वो तो वो उसमें तो सौवरें गैरंटी हमने दी हुई है और अगर हम इन महाइदों के कि खुद लोग उसमें शामिल है ना इसलिए के वो जो आई पी पे जो कंपनीज हैं छ्यानवे याठानवे कंपनीज हैं उन में कोई सतर के करीब तो कंपनी से जरदारी खांदान और शरीफ खांदानों की हैं तो ये तो अपना घर बर रहे हैं और और कोई कोई फिकर नहीं हैं अजीब और वरीब सूरत अहाल ये है तश्मीशनाग इंतहाई अफसोसनाग सूरत अहाल ये है कि चौवीस पच्चीस क्रोर आबादी का मुल्क है लेकिन उसको जिस तरह से चलाया जा रहा है जिस तरह का नजम नसक है बलके नजम नसक नाम की तो कोई चीज नजर नहीं आती है ही नहीं है बलके वो जो आवत सुनते आये थे अंधेर नगरी चौपट राज उसको अपनी आखों से पाकिस्तान में अपने वतने अजीज में रूनमा होते हुए देख रहे हैं अब उसकी एक मिसाल तो ये देखे ना गोरी सब के जहां पे सुप सीर्स के ओपर जो डिसीन किया है उसके अब अभी तक लैतौलाल से काम लिया जा रहा है उसके अब भी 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 कोई इसक्राइट नहीं आज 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 इलेक्शन कमिशन का का इजलास हुआ था जिए पर गोर करने के लिए लेकिन वो कोई फैसला नहीं कर सके बलके उनकी नि कर रहे हैं देखे वो सुप्रीम कोट ने ये जो हुक्म दिया है आप जानते हैं कि तेरा जडिस की फुल बेंच थी लेकिन मुत्तफ़का फैसला नहीं है आठ जड़ों ने उसके हक में फैसला दिया कि ये जो मक्सूस नशिस्ते हैं ये पी टी आई इसकी हकदार है पांच जड़ों ने उसके खलाफ फैसला दिया और उन पांच में हमारे चीफ जस्टिस फाइज इसा साब भी शामिल है और अब जो उन्हों ने ताजा तरीन मैं हरकत कहूंगा उसको हरकत की है वो ये कि उन्हों ने असुद ये इलान कर दिया कि सुप्रीम कोट में जड़ों की कम उन में दो दो जड़िज्ज ने तो जड़िस मुशीर आलम ने और जड़िस मकबूल बाकर ने तो इंकार कर दिया है कि वो वो इन एड़ होग ये आज देखते हैं आज आज उनका इजलास होगा देखते हैं उनके क्या करते हैं लेकिन एक चीज़ मुझे बताएं कि जो से बाएर वो गए थे तहरीक इनसाफ को तो पता ही नहीं था नौज श्रीफ ने लंदन में पार्टी लीडर से कुरान पर हल्फ लिया और जनरल बाजवा को एक्स्टेंशन के लिए मुकमन स्पोर्ट देने का हुकम दिया मुझे भी बताया गया कि हमने नौज श्रीफ को क पाकिस्टान का सबसे बड़ा मसावा आज का नहीं बलके बरसों कुराना ये है कि वाज रियासत में स्यासत में पूरी तरह से दखल अन्दाज है और वो जै जै ये जो आट फर्वरी के नताइच को जिस तरह से बदला गया है और जिस तरह से पाकिस्तानी अवام के फैसले क رت किया गया और ना सिर्फ रत किया गया बलके उन पर अनी लोगों को मिसल्लत कर दिया गया है जिन को पाकस्तानी अवाम रत कर चुकी थी तो यह वstarीन खिसम की फस्तायत आप गश्माने में भी आपके زमाने में पी आपके जमाने में भी इसी ताफ दखील थी statement या दरा कम थी नहीं उस वक्त तो पर्दे के पीछे से काम होता था लेकिन अब अब असल में वो जो मैं पर्दा हट गया अब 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 वो बिल्कुल शर्मो हया जाती रही है बेगैरती का राज है और उसमें हर शक्स अपने आपको अपनी हरकतों से अपने फॉल फेल से इस तालाब में इस हमाम में सभी सभी अफराद नंगे हैं लेकिन मैं मुझे अफसोस होता है अपनी कौब पर आप आप ने देखा कि अभी पिछले हफ़ते केनिया में के अवाम ने क्या किया जी बिल्कुल बिल्कुल उन पर उन पर एक ऐसा बजट मसलत किया गया था जो के हक में नहीं था उनका ख्यार ये था कि ये ये अवाम के के मफाद के खिलाफ है लहादा वो सड़कों पर निकल आए पचास से ज़्यादा आप मुझाहिरीन हलाक हुए लेकिन आखिर में उन्हों ने अपनी बादमन वाली पूर कर दिया कि वो उस खानून को वापस ले अभी देखिए आप दिन दिन से देख रहा हैं कि बंगलादेश में क्या हो रहा है बंगलादेश में अवाम निकल आए हैं और वहां पर भी इतजाज कर रहे हैं अपने हाद के लिए अपने हक के लिए जानों की खुर्बानी देने के लिए तयार हैं पाकिस्तानी अवाम म कहीं ये बेदारी ये जजबा नजर नहीं आएगा अचा एक एक ज़रा मैं दो आँँ अब थोड़ा सा बेदारी में थोड़ी सी आपको दिखाता हूं ये जस्टिस मनसूर अली शाह साथ का एक मैं सौट आपको सुनाता हूं वो ज़रा सुनिये और उस पे मैं चहूंगा कि आप जरूर कॉमेंट करें ये जस्टिस मनसूर अली शाह साथ हैं जो के हो सब्सक्राइक इसके बाद चीफ जाज भी बन जाएं और उनका हमें पता है कि वो इनके ख्यालात क्या है इज़रा सुनिये गए आपको सुनिय कोर्इब तर समय, आग Ke trees आपको जोग तम बार्पूर, प्रसु का जोखे आखा हो समय, Sharpies, जा तो मुन इहां, तो समय कने हैं। रिद्धा कार्शुछ ना कर दोगा है थुर्वारी हम एजुथच्छ उर्दटीटेशेतों थे जाव five, csak a se, च जोथिए कि नेखिए कर दोगान। यह जी जस्टिस मनसूर अली शाह साहब का ख्याल और उसमे मैं चाहूंगा कि आप ही दर इसमें हमें यूर टू सेंट्स क्यूंकि यह जो चीज है यह लोगों को समझानी बहुत जुरूरी है कि जो वो समझा रहे हैं कि अगर आपने जिन्दा रहना है सरवाइब करना है तो जिए बहुत अब जिस माशरे में अदल नहीं होता है और आदलाना वह ऐसा अदालती निजाम नहीं होता जो अवाम को इंसार दे सके जो अदल फराम कर सके तो वो माशरा हमेशा इंतिशार का शिकार रहता है वो उस माशरे में तामीर नहीं होती तक्रीब होती है। ये क्या हो रहा हमारे मुल्क का ये किस तरफ जा रहा है चर्चिल ने का उस से सवाल किया कि अदालतें काम कर रही हैं। जो निजाम तफ्वीश किया है जो अता किया है वो निजाम दो सुटूनों पर है एक सुटून तो है इहतराम इन्सानी इन्सानियत का इहतराम इन्सान का इहतराम और दूसरा है अदल और दोनों में मसावाद मुकमल मसावाद है ये नहीं देखा जाता कि कौन बड़ा है कौन छोटा है हमारी तारीख में ये वाकिया दर्च है कि हजरत अमर खलीफा दोहिम से जुम्हे के खुद्बेम जब दे रहे थे तो एक शक्स ने खड़े हो के सवाल किया कि मुझे ये बताओ कि पिछले जो वाले खड़ीमत था उसमें हर शक्स को एक चादर दी गई थी और तुम लंबे चौड़े आदमी हो तुम दरास खामत हो तुम्हारा ये लिवास एक चादर में कैसे बन गया है तो भरत उम्ट नहीं कहा के इसको इसको गिरफतार करके ले जाओ इसको बाहर नि Millennium ने था लो प्हां नहीं है उटालो हाँ जो पाकिस्तान में इस जो जो निजाब है अंहें जवाब दिया कि मैं बिल्कुल तुम्हें डुरुस कह रहे हो के चादर में मेरा लिवास नहीं बन सकता था मेरे बेटे ने अपने हिस्से की चादर मुझे दे दी और दो चादरों से मेरा इलिबार दूसरे मिसाल दूसरे मिसाल ये के खलीफ़ चाहरुम मौला अली मुर्तजा के दोर में एक एक यहूदी ने खलीफ़ वक्त पर मकदमा किया था उस ने खु उसकी जिरा बक्तरती जो अली ने चुरा है और खलीफ़ वक्त को मुंसिफ ने जो जो जश था उसने तलब किया और खलीफ़ वक्त अदालत के कटहरे में एक आम शेहरी की तरह से खड़ा हो यह वो तारी यह है इनसा यह यह वो अकाबरीन दीन हैं यह वो नमूने हैं क्या आरी तारीख में हैं लेकिन हम उनकी पैरवई तरह नहीं करते हैं अच्छा इनी यह वर्धिर में आपको बताता हूँ कि जो आपने बात की है ना उनका नाम लेने वाले और इस तरह के दरसों तदरीस करने वाले जो लोग हैं उनकी यह हालत है जर आप यह जरा देखिएग और कहते हैं कि जेल से अगर बाहर आए तो मुल्क में इस तैकाम नदर नहीं आएगा और ये फोज को पता है इसलिए वो अंदर हैं हमें इसकी मजलुमियों तो नदर आती है मगर आप फोज की मजबूरी क्यों भी तो समझें और साथ ही नों ये भी कहा गोरी साब कि इमरान जो है उनकी जिन्दगी जो है वो यू-टर्ण से अबारत है अब एक सेकंड के लिए दर हमका एक सौट सुन लिए मैं बताता हूं कि यू-टर्ण किस ने लिया है ये देखिये का अब जिन्दा रहे है और वह जिन से माहर आगे तो पिर इस मुल्क में कोई चीज आपको न इस बात बुरी करें इसका हाल कोई ऐसा नहीं कि इस वन्दे को रास्ते से एटाते हैं कि कोई सोशन नहीं है यह मैं अगर किसी को पहले वांब जिठाना कि आप लोग यह तर रहे हैं उसे यहीं हो जाएगा कि आप सही कहते थे और बताओं पॉलिटिकल लीडर्स किसी भी में नेमत होते हैं उनके एक शारों के उबर लाखों करोणों लोग बात मानने के लिए त्यार हो जाये वो चीफ जस्टिस हो या आदमी चीफ हो वो तो महले का कॉंसरर का लेक्शन नहीं जीज़ते हैं अब दर अंदादा लगाई है यह है जी इनकी हालत कुछ कुछ अर्सा पहले यह कह रहे थे और आप कहरें कि अगर जिन्दा रहे तो बड़ बड़ा पाक्सन की तबाई खुदा नखास्ता हो जी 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 तो आप अंदादा लगा सकते हैं कजानत आप के आवाज इनकी है गला इनका इस्तमाल हो रहा है लेकिन बाद किसी और रफास किसी और के है हाँ वो इनके हलत में लुकमा किसी और ने दिया है तो यह तो इस मास्टर वाइस हैं अब आज मैं मिसाल की तोर पर वो एयर वाई पर जो प्रोगाम होता है जो खबर खबर के नाम से उसमें उसमें फैसल वावडा आए हुए थे एक तो देखिए दानिश्वरी उने क्या है वैसल वावडा और वो वो बुकरात और सुकरात बने हुए यह कह रहे थे के पीटी आई का तो वही हशर होगा जो एम्प्यम का हुआ था कि उसमें दो धड़े हो जाएंगे तो ये ये सब ये सब फोच की जो establishment की जबान बोल रहे हैं ये वो लोग हैं जिनको establishment अपने मकासित के लिए अपने मदादात के फरोग के लिए इस्तमाल कर रही है और ये जानबूच कर मुल्क में हर सथा पर हर पेमाने पर इंतिशार भेलाना चाहते हैं ये पाकिस्तानी अवाम को कोई लम्हा सुकून का नहीं देना चाहते कि वो अपनी सूरते हाल पर गोर करें और ये फैसला करें कि वो किस हद तक दीवार से लगने को तयार है किस हद तक द्रियाव किया बात है आखिर में मुख्तसर में जाओंगा एक खबर आपने भी देखी होगी और वो ये है कि सीनियर पॉलीस ऑफिसर्स दो जो हैं जो एक डेलिकेशन के साथ गे वे थे चाइना में उनका वापसी के उपर वहीं पे लड़ाई हुई है आपस में ने बड़ी धिंगा मुश्टी की है फिजिकल भी हुए हैं और गारियां और लोगों के सामने चाइना के लोगों के सामने दी हैं जो के पाकिसान की उन्हों ने वहां पर वेज़ती करवाई है ये एक साहफी है फरत अबास काजमी साहब मैं उनको को कर रहा हूँ की इज़त का मामला है हम लोग यहां पर आएमें हैं लोग डेखेंगे हमें तो क्या केंगे वहां पर फिजिकल हो जाते हैं लड़ाईयां शुरू हो जाती हैं फिस्टिकाफ शुरू हो जाते हैं ये क्या है जी आ कजाना साब वही एक तो जो मैं बार बार अपने आपको द साकी जवाल सर चढ़के बोख रहा है मैंने भी मैंने भी ये क्लिप देखा था कि वो चीन गए थे तर्वियत के लिए सीनियर अफसरा जिसमें तमाम सुप्रजेंट लेवल के लोग थे पुलीस के सीनियर प्लीस और जो लीडर थे इस ग्रूप के वो और उनके नाइब के दर्मियान पहले तो वो मजाब हो रहा था उसके बाद वो बढ़ते बढ़ते तर्फ कलामी तक पहुंची और फिर दिंगा मुश्ती हुई और ये सब चीनी मेजबानों के सामने हुआ अशगर के हवा पाई अड़े पर खुआते हैं कि शर्म से डूब मरने वाली बात है कि जिस पर ये लोग फाइज हैं और पुलीस खास्तोर पर हैं पुलीस तो तर्वियत यह जी जाती है कि वो अखलापी और और तंजीमी लिहाज से मॉडल बने अवाम के लिए और वो जो इस तरह की उनक कर रहे हैं जिस तरह से अपने भी अपना और ये ये गौरी साब इसमें सौरी टू कर्शी शॉर्ट इसमें देखिए कि कमाल यह है कि यह वो लोग हैं जो सो कॉल्ड बड़े पढ़े लिखे और मुकाबले का इम्तिहान दे के आते हैं जो के बड़े होने चाहीं पुलीस सर मजांगे शवड 민주 का के लिए अफसरान है तो वह जाना मुश्की लिए कजाना साब के वो जो जागीरदारी कब्चर की लानत है कि हर शुक्स अपने आपको चौदरी समझता ही नहीं है बलके अपने आपको चौदरी मनवाना चाहता तो यह चौदराहट के सारे बड़ाई बड़ाई अफ्सौस होता है, बड़ाई ही अफ्सौस होता है. कवमे फरोफतंदा च्या, फरोफतंद शर्म आती है कि हमारी हमारी حکومत ने, अब हमारे लोगों ने क्या दुना दिया इस मुल्क को जो कि एक अच्छा खासा मुल्क को अगरता था बड़ा अस्वास होता है वह रिसे वाका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यकीन है कि आप मुझसे भी ज्यादा दुखी होगे क्योंकि आपने तो हमसे ज्यादा कुछ देखा वाए और बहुत अपने आपको भी बद्नाम करें मैं और आपने जद साही आप और इसकी इसकी कोई प्राइस भी लिए कोई मतलब होता है या कि आगे किसी को सजार मिले या कुछ भी या वह भी